दगाबाजरे आज इटली के लिए केंद्र सरकार यही कह रही है इटली ने पहले तो भारत के गुनाहगारों को अपनी हदों में बुला लिया फिर भारत को दिखाया खेंगा और विबात बढ़ने के बाद अब ख़वर है कि भारत में इतालवी राजदूत भी देश से सरकार को विपक्ष के कैसे कैसे ताने सुनने पड़े विपक्ष के तानों ने इतली की गदारी ने प्रधानमंतरी मनमुहन सिंग को मचपूर कर दिया उनको दे डालनी पड़ी इतली को चेतावनी सुप्रेम कोट से किया वादा तोड़ा है इतली ने इसलिए अदालत ने इतालवी राजदूत के देश चोड़ने पर रोक लगा दी और अब देश भर के हवाई अड़ों को भी ताकीद कर दी गई कि इतली के राजदूत भारत से बाहर ना जा सके दरसल पिछले साल 14 फरवरी को केरल के पास भारत की समुदरी सीमा से गुजर रहे इतली के मालवाहक जहाज पर तैनाथ इतली के नाविकों ने दो भारतिये मज़वारों को गोलियों से भून डाला दोनों इतली नाविक गिरफतार हुए हत्या का मुकदमा शुरू हुआ यहां तक तो सब ठीक था लेकिन गरबढ हो गई बीती 22 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ने इतली के चुनाव में वोट डालने के नाम पर दोनों कुल समानत दे दी लेकिन इतली ने कहा कि हम हत्यारों को नहीं भेजेंगे और इसी पर मचा है संसद में बवंडर क्योंकि 6 करोड लोगों के देश ने सवा करोड की आबादी वाले हिंदुस्तान को बेवकूप और बेचारा बना दिया है इतली की मजाल देखे विदेश मंत्राले से लेकर प्रधान मंत्री कार्याले तक सकपका कर रह गया मचवारों के हत्यारों को वापस भेजने के नाम पर इतली ठेंगा दिखा रहा है अदालत को भी, सरकार को भी और देश को भी